हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज हम बनाएंगे ठेले वाली समोसा चार्ट तो इसको बनाने के लिए जो मैंने समान लिया है वो देख लेते हैं बहुत ही कम समान से यह बनकर रेडियो चाहती है आप चाहें तो घर पर समोसा बनाएं और चाहें तो आप मार्किट से समोसा लेकर भी यह चार्ट बना सकते हैं तो इसको बनाने के लिए मैंने यह समोसे ले रखे हैं इस तरह से हमने ठेले वाले की तरह लगाए है और उसके बाद हमने एक टेबली स्पून लिया है और उसमें मैंने प्यास बारी कट के हुआ एट किया है और इसको मैंने अच् कि देखिये इसको और चलाते रहना प्यास में छोंस सफ्त करना है जब हमारा फिर नाट करना है वारिक लेह इसको मीसमें मसाले करने है तो यहाँ पर मैंने काल्य नमक जीरा पाउडर 1 फोर चमच सभी मसालों को मिक्स करें ये बहुत ही जल्दी बनकर रेडियो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है एकदम ठेले वाले जैसी तो अगर आपको ठेले वाले जैसी समूसा चाट बनानी है तो आप बिल्कुल इस रेसेपी से बनाएं तो ये बहुत ही परफेक्ट बनेगी हमें समूसो को इस तरह तोड़कर इसके अंदर मिक्स करना है फ्लेम को हमें हाई रखना है हरी चटनी मैंने यहाँ थोड़ी सी आट की है हरी चटनी आप एट कीजिए आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग हरी चटनी आट कर सकते हैं जितनी आपको पसंद हो हर अधनिया पारी कटी हुई हरी मिर्च सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करें आपको लग रहा होगा कि ये कितनी टेस्टी बनी होगी और आपके मुँ में पानी भी आ रहा होगा तो जट पड़ से आप ये ठेले वाली समोसा चार्ट बनाकर रेडी कीजिएगा और कमेंट करका बताइएगा अब मैं इसको सर्फ करूंगी ये बिल्कुल रेडी है एक दम पर फेक्ट बनी है आप देख सकते हैं सर्फ करने के बाद हमें इसके उपर थोड़े से बाइल चोले आइड करने है बिल्कुल इसी तरीफे से हमें बाहर बाजार की समोसा चार्ट बनाई जाती है मैंने सेम उसी प्रोसिस से आपको बनाना बताई है आप इस प्रोसिस से बनाएंगे तो एकदम आपका बाहर वाला टेस्ट आएगा हरी चटनी हमें आप पर एड़ करनी है जितनी आपको पसंदो आप उतनी आड़ कर सकते हैं करनिशिंग के लिए हरी चटनी खटी मीटी इमली वाली जो चटनी होती है वह भी हमें इस पर एड़ करनी है और फिटा हुआ दही जो कि विस्क किया है मैंने वह आप इसमें आड़ कीजिएगा दही वाली चटपटी समोसा चाट बनकर आपकी बिल्कुल रेड़ी हो गई है और ये बहुत ही कम टाइम में बन जाती है उपर से आप कटी मीटी चटनी आड़ कीजिएगा जितनी आपको पसंद हो और ये बहुत ही डेस्टी बनी थी कि मैं आपको क्या बताओं ये कितनी डेस्टी बनी थी तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइ कीजिएगा और कमेंड बॉक्स में मुझे कमेंड करकर बताइगा कि आपकी समोसा चाट कैसी बनी इस तरह से तोड़ा सा हमें यहाँ पर मसाला एट करना है इससे टेस्ट अच्छा आजाता है तो ये हमारी समोसा चाट बनकर बिल्कुल रेडी है और उपर से हमें यहाँ पर कोई भी नमकीन आप एट कर सकते हैं मैंने आलू पुजिया एट की है इससे टेस्ट में और इजाफा हो जाएगा आपके नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं ये हमारी समोसा चाट बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा श्यूयर कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो बैल आइकन क्लिक कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा